लेते हैं। यतिन के पास चला जाए। Yatin good morning.
Good morning और स्टॉक्स ऑफ द डे की बात करें तो क्लियरली आज अपोलो टायर्स फोकस में है। यस्टरडे जो कॉन्फ्रेंस कॉल हुई और मैनेजमेंट ने टायर के दामों की बढ़ोतरी की जो अनाउंसमेंट की और ओवरऑल जो आज दो ब्रोकरेज अपग्रेड्स आए उसके बाद शेयर में आप साढ़े चार पाँच परसेंट की शुरुआती तेज़ी देख रहे हैं। नोमुरा ने यहाँ शेयर को अपग्रेड किया है, टारगेट है पाँच सौ बारह रुपये और कहीं ना कहीं वैल्यूएशंस काफ़ी अच्छे हैं, सस्ते हैं, ऐसा नोमुरा का मानना है। इसके अलावा मैनकाइंड फार्मा ये भी एक स्टॉक है जहां शानदार नतीजे आए, सेल्स में पैंसठ परसेंट की वृद्धि और अगर हम प्रॉफिट की बात करें तो यहाँ भी शानदार चालीस बयालीस परसेंट का इजाफा देखने को मिल रहा है। शुरुआती तीन चार परसेंट ऊपर था शेयर, लेकिन अभी थोड़ी बहुत प्रॉफिट टेकिंग देखने को मिल रही है इस काउंटर में। और इसी तरीके से एनएलसी इंडिया चार परसेंट गैप डाउन के बाद अभी भी तीन परसेंट नीचे है। रिजल्ट्स वीक थे, मुनाफे में लगभग पैंसठ परसेंट की गिरावट देखने को मिली है और मार्जिन्स लगभग आधे हुए साल दर साल बेसिस पे, जिसके बाद स्टॉक में एक गैप डाउन आप देख रहे हैं।
शुक्रिया यतिन इस पूरी चर्चा के लिए। एनएलसी इंडिया आपकी स्क्रीन पे बैकफुट पे आके ट्रेड करता हुआ एक सीवियर प्राइस कट यहाँ पे स्क्रीन पे नजर आ रहा है और Apollo Tyres strong move, NLC India, Mankind आपकी स्क्रीन पे छह रुपये नीचे ट्रेड करता हुआ। <clears throat> स्टिल ये सेशन जो है अब तक लग रहा है पूरी तौर से समर्पित कैपिटल गुड्स को। Look at Siemens, ABB, Cummins, सब के सब स्ट्रॉन्ग मूव और सीमेंस आठ परसेंट के मूव के साथ नया हाई, कमिंस साढ़े चार परसेंट के मूव के साथ नया हाई। उसके बाद जरा एबीबी लेके आइए, नया हाई, अभी बातचीत हो ही चुकी है इस पर। एल एन टी क्या कर रहा है? एल एन टी पोस्ट अर्निंग्स जो डिप आया था उसके बाद वो आई थिंक एक डिफरेंशियल बड़ा क्रिएट हो गया था, बट समहाउ आज थोड़ा बैकफुट पे है ये, लेकिन पिछले तीन दिन से काफ़ी हद तक उस, उस, उस आई थिंक डिफरेंशियल को पूरा करने की कोशिश कर रहा था यहाँ पे ये। बैंक निफ्टी ने एक बार फिर से वही किया जो कल किया था, कार्बन कॉपी, वही बिहेवियर, 48,000 की ट्रेजेक्टरी में गया और कोलैप्स ऑलमोस्ट अगर आप देखें तो सैंतालीस आठ सौ आठ। बट अभी ये क्या कर रहा है, कल के ग्यारह तीस से लेकर तीन तीस के बीच के प्राइस की जो स्विंग हाई थी उसको सस्टेन कर रहा है। ठीक है, वो हो गया। और निफ्टी करीब करीब बाईस दो सौ चौवालीस पे आके ट्रेड करता हुआ। और आईटी में जरा एक बार आप लेके आइएगा HCL Technologies. HCL Technologies lower edges पे क्लीन चार्ट नजर आ रहा है। राजेश जी, क्योंकि कल सुबह आपने यही पिक किया था, एचसीएल टेक्नोलॉजीज में करीब 1390 और 1395 के पोटेंशियल्स लग रहे हैं क्या आपको? क्योंकि ये क्लियर कट टेन डेमा का एक ब्रेकआउट है और शायद वो ट्वेंटी डेमा में एक सक्शन पावर होती है। आपका सेंस क्या कह रहा है एचसीएल टेक्नोलॉजीज पर?
वीरेंद्र जी देखिए, आपने बिल्कुल सही कहा, एचसीएल टेक्नोलॉजीज में वो स्ट्रेंथ है कि वो 1380 1390 तक जाएगा।
इनफैक्ट सुबह में जो हमने मूव देखा उसके बाद प्रॉफिट टेकिंग, ये एक नॉर्मल फिनोमिना है। तो ये प्रॉफिट टेकिंग हुई लेकिन उसमें डेंट नहीं है, स्ट्रक्चरली कहीं मुझे डैमेज नहीं दिखता। तो अभी भी मैं मानता हूं कि एचसीएल टेक्नोलॉजीज, जो कि कल हमने एक लेवल दिया था 1350 का एक स्विंग का टारगेट, अभी 1350 के ऊपर जैसे मेंटेन करा है, मुझे लगता है 1390, 1380 ये टारगेट के लिए एचसीएल टेक्नोलॉजीज में बाय करना चाहिए। थोड़ा सा आप एक स्टॉप लॉस मेंटेन करें 1330 का, 1330 का एक स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस रखे और लॉन्ग करें एचसीएल टेक्नोलॉजीज।